जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल NOWLEDGE GRANTH में। दोस्तों, mppsc 2024 का प्रीलिम्स का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है और पेपर इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं या इजी कह सकते हैं, बहुत टफ पेपर नहीं था। बट जैसे कि mppsc की फितरत है कि हर एग्ज़ाम में पाँच से छः क्वेश्चन उसके ऑब्जेक्शनल ऑब्जेक्शनल करने वाले होते हैं। तो इस बार भी ऐसे सात क्वेश्चन mppsc pre में दिए गए थे जिस पे ऑब्जेक्शन लगाए जा सकते हैं और जिनमें कम से कम पाँच क्वेश्चन तो ऐसे हैं कि जिनमें mppsc को चेंज करना ही करना पड़ेगा। तो अगर ये पाँच क्वेश्चन चेंज होते हैं तो कट ऑफ पे भी आप दो से चार नंबर का जो फ़र्क है वो आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको इनमें से किसी भी क्वेश्चन का या कोई भी आपको डाउट है हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके या आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके हमसे कुछ भी पूछ सकते हैं। आपको किसी चीज़ का सोर्स चाहिए वो भी आपको पूरी तरह से प्रोवाइड किया जाएगा। आपको किसी चीज़ पे डिस्कशन करना है, क्यों ये सही है क्यों ये गलत है, तो वो भी आप कर सकते हैं। और NOWLEDGE GRANTH आपके साथ हमेशा जुड़ा रहेगा, आपकी हमेशा हेल्प करेगा। तो ये सात क्वेश्चन है। अभी मैंने इसके कट ऑफ के बारे में वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों कि कितना कट ऑफ जाएगा। इस बार कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाने की उम्मीद है, करीब एट्टी थ्री क्वेश्चंस के आसपास जो है कट ऑफ जा सकता है। एट्टी थ्री मतलब one sixty six, one sixty six to one sixty eight. तो चलिए देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने आता है उसमें आपका निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों को उनकी ऊंचाई के आधार पर अवरोही क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। देखिए इसमें अवरोही क्रम लिखा है और इंग्लिश में असेंडिंग ऑर्डर लिखा है, बट mppsc ने जो इसकी नोट्स, नोटिस होती है, नो, जिसमें mppsc आपका, आ, ये mppsc वैकेंसी निकालता है, तो उसमें साफ-साफ वो क्लियर कर देता है अगर किसी भी चीज़ पे डाउट है तो हिंदी को माना जाएगा। बट वो डाउट होता है अगर मिस प्रिंट में हुआ, यहाँ पर पूरा वर्ड ही चेंज कर दिया गया। जो जिन जो बच्चों ने आपका इंग्लिश को ऑप्ट आउट किया होगा उनके लिए तो असेंडिंग ऑर्डर करके उन्होंने गलत कर दिया होगा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है वो पूरी तरह से डिलीट होने वाला है या इसके जो बोनस मार्क आपको दिए जाएँगे, क्योंकि अगर आप अवरोही क्रम में जाएँगे तो ए आंसर सही होता है और अगर असेंडिंग ऑर्डर में जाएँगे तो इसका डी आंसर सही होता है। तो दोस्तों इसमें आपको चेंज देखने को मिल सकता है क्योंकि इसमें ऑब्जेक्शन आएँगे। दूसरा है आपका करेंटली क्या है, तो करेंटली इज़ एन, तो करेंटली वैसे तो एक सर्च इंजन है, ठीक है, बट इसका एक, अ, जो कहेंगे इसका एक पर्पज जो होता है, फंक्शन होता है, वो ब्लॉगिंग के लिए भी यूज होता है, ठीक है, और इसको इंटरनेट फोरम की तरह भी यूज कर सकते हैं। तो इसके मोर देन वन आंसर सही होने की पूरी तरह से उम्मीद है। देखिए सर्च इंजन तो हंड्रेड परसेंट इसका सही है, और जो सेकंड मुझे लग रहा है ब्लॉग, और बहुत ज़्यादा अगर लोगों के ऑब्जेक्शन आए और बहुत ज़्यादा इन्होंने सोर्स प्रोवाइड किए तो इंटरनेट फोरम, तो इसमें ए और सी ऑप्शन होने की पूरी तरह से उम्मीद है दोस्तों। तो इसमें भी आपको दो क्वेश्चन के आंसर सही देखने को मिल सकते हैं, जिसका असर आपके कट ऑफ पे जाएगा, because इसमें ए वालों का भी सही होगा और सी वालों का भी सही होने वाला है। ठीक है, अब आप करें mppsc का लेवल देखिए आप क्वेश्चन का कहाँ कहाँ से सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछना, mppsc ने बंद कर दिया। थर्ड क्वेश्चन, सितंबर 2023 के अंत में सकल घरेलू उत्पाद में बाह्य ऋण का अनुपात क्या था? एक्चुअली बाह्य ऋण जो वर्ड यूज होता है, जो आपका एक्सटर्नल डेट, वो यूज होता है आपका इंडिया के कंटेक्स्ट में, बट इसको मेंशन करना चाहिए। ठीक है, आप क्योंकि लोन जो लेता है ना वो स्टेट भी लेता है, ठीक है, एमपी भी आ, जो है एक्सटर्नल डेट लेता है, भले वो उसमें आपका बजट में नहीं दिखाया जाता, बट इसमें ना तो बजट वर्क का प्रयोग किया गया है, ना तो इसमें इंडिया या एमपी का प्रयोग किया गया है। तो इसमें ये क्वेश्चन के आपको बोनस मार्क्स मिलने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि इसमें आपका ना तो इंडिया वर्ड यूज किया गया, भारत का बजट के हिसाब से भी नहीं पूछा गया है, और इसको आपका एमपी के संदर्भ में नहीं पूछा गया, किसी ना किसी के संदर्भ में आपको पूछना होता है जिसमें चीज़ें आपके स्टूडेंट के दिमाग में क्लियर हों। उसके बाद हम बात करें कि वर्ष 2017-18 में भारत के सभी कारखानों का कितना प्रतिशत मध्य प्रदेश में स्थित है। देखिए दोस्तों, इसका जो नियरेस्ट आंसर है, एग्जैक्ट आंसर तो 5 नहीं है, नियरेस्ट आंसर 4.92% होता है, तो करीब 5% के आसपास जाता है। तो लेकिन इसका आप देखिए कि 2017-18 में 5% जाता है, तो इसका mppsc 5 ही इसका आंसर करेगा, बट कुछ लोग, कुछ कोचिंग सेंटर्स का 10 भी बता रहे हैं, बट ये ध्यान रखिए 2017-18 के संदर्भ में पूछा गया, 2018-19 के संदर्भ में नहीं पूछा गया, जहाँ पे इंडस्ट्रियों की संख्या और बढ़ गई थी। 2017-18 में करीब five four point nine two percent थी, उसके बाद seven point, seven point eight nine percent के आसपास हुआ था। तो इसमें से 10 तो किसी तरह से सही नहीं होता है, नियरेस्ट जो ऑप्शन होता है वो 5 होता है। बट इसका अगर आप लोगों को कहीं भी कुछ मिलता है तो प्लीज़ शेयर कीजिए, मैं भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा जहाँ मैंने ये चीज़ का 4.92% और 7.89% का देखा है। इसके बाद हम बात करें किस वेद में सब सभा और समिति को पृथक संस्था के रूप में घोषित किया गया। देखिए सभा और समिति दोनों वर्ड का अलग अलग यूज ऋग्वेद में भी किया गया, अथर्ववेद में भी किया गया, बट डिफरेंस यह है कि ऋग्वेद में जैसे सभा को आपका नौ आठ बार यूज किया गया और समिति को अठारह सत्रह बार यूज किया गया, उसी तरह अथर्ववेद में सभा को 9 बार यूज किया गया और समिति को 13 बार यूज किया। बस डिफरेंस इतना ही है, बट दोनों में अलग अलग तरह के यूज किया गया है। तो इसका आंसर ए और सी दोनों होने वाला है, इसका ऋग्वेद भी आंसर है और इसका आंसर अथर्ववेद भी है। ये आपको बहुत सारी बुक्स में मिल जाएगा, इवन लूसेंट में मिल जाएगा। इसके अलावा आपका आर एस शर्मा अगर आपने पढ़ी है तो आर एस शर्मा भी, भी आपको ये आपका आ, जो आ, आंसर है वो भी मिल जाएगा। इसके बाद बात करें मध्य प्रदेश में आदिवासियों के लिए स्वरोजगार योजना किन के नाम से चल रही है। देखिए स्वरोजगार योजना मध्य प्रदेश में दोनों नाम से चल रही है, एक तो टंट्या भील के नाम से स्वरोजगार योजना चल रही है और बिरसा मुंडा के नाम से भी स्वरोजगार योजना चल रही है। तो इसका आंसर बी और सी हंड्रेड परसेंट होने वाला है, जिसका असर आपके कट ऑफ में देखने को मिलने वाला है दोस्तों। तो इसका बी आंसर टंट्या भील, बिरसा मुंडा, ये आपको mppsc की जो ऑफिशियल वेबसाइट है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स की, उसके हिसाब से आपका दोनों आंसर ये सही है टाइम टेबल। अगर आपको इसका नहीं मिलता है सोर्स तो मुझे अप्रोच कीजिए, आप टेलीग्राम में अप्रोच कीजिए या तो यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अप्रोच कीजिए, मैं आपको पूरी तरह से ये चीज़ प्रोवाइड करा दूंगा। इसके बाद बात करें कि भिम्मा जनजाति मध्य प्रदेश के किन जिलों में निवास करती है। देखिए भिम्मा जो होती है वो आपकी गोंड की सब जाति है, ठीक है, गोंड की जो सब ट्राइब है उसको आप, वो आपकी भीमा आती है। तो देखिए मंडला और डिंडोरी में भी पाई जाती है और कुछ जगह पर रीवा सतना में। तो ज़्यादा संख्या में ये अब कहना ही गलत होगा कि रीवा और सतना में पाई जाती है, जैसे कोचिंग सेंटर वाले कह रहे हैं, मंडला और डिंडोरी में ज़्यादा संख्या में पाई जाती है और रीवा और सतना में पाई जाती है। तो इसका आंसर बी और सी दोनों होना चाहिए और इन पे ऑब्जेक्शन जरूर लगाएं दोस्तों, क्योंकि एक एक क्वेश्चन से मैंने कट ऑफ रुकते देखा है दोस्तों, ठीक है। तो आशा कर रहा हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होंगी, किन क्वेश्चन पे आपको ऑब्जेक्शन लगाना है, किस तरह से आपको कट ऑफ अपना काउंट करना है और किस तरह से इन क्वेश्चन के डबल आंसर जो हो रहे हैं वो आपके कट ऑफ पे असर कर सकते हैं। इस पे भी हमें बहुत तरीके से ध्यान देना है दोस्तों। तो आप बहुत श्योर होकर मत बैठिए कि आपका क्लियर हो जाने वाला है या नहीं होने वाला है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आए।